हेलो दोस्तों, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ एक बहुत ही असरदार ubtan। दोस्तों, इस ubtan को लगाने के बाद में आपकी स्किन काफ़ी सॉफ्ट, ग्लोइंग और बेदाग हो जाएगी। अगर face पर facial हेयर हैं तो वो भी हट जाएंगे, पिंपल्स भी ठीक होने लगेंगे। तो दोस्तों चलिए स्टार्ट करते हैं इसे कैसे बनाना है। इस ubtan को बनाने के लिए सबसे पहले मैं ले रही हूँ गेहूँ का आटा। यहाँ पर मैंने 3 से 4 छोटा चम्मच गेहूँ का आटा लिया है। अब इसमें आधा छोटा चम्मच मैं हल्दी पाउडर डालूंगी। इन्हें अच्छे से मिक्स कर लेना है। फिर इसके बाद में मैं इसमें ऐड करूंगी विटामिन ई कैप्सूल। यहाँ पर मैंने एक विटामिन ई कैप्सूल डाल दिया है। अगर आपकी स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई है तो आप 2 विटामिन ई कैप्सूल डाल सकते हैं। इन्हें अच्छे से मिक्स कर लेना है। थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए एक पेस्ट हमें अच्छे से तैयार कर लेना है। पेस्ट ऐसा हो कि बहुत ज़्यादा पतला ना हो, थोड़ा गाढ़ा पेस्ट हमें तैयार करना है। तो दोस्तों हमारा जो face ubtan है वो तैयार हो चुका है। अब मैं इसे अपने face पर लगाकर बताऊंगी। इस ubtan को लगाने से पहले face को अच्छे से आपको धो लेना है, पोंछ लेना है। साफ सुथरे face पर आपको इस ubtan को लगाना है। अच्छे से पूरे face पर इस ubtan को लगा लेना है और लगाने के बाद में आपको कम से कम 5 से 6 मिनट तक आपको इस ubtan को ऐसे ही लगाकर छोड़ देना है। जैसे ही 5 से 6 मिनट हो जाएं उसके बाद में हल्के हाथों से अपने face की मसाज शुरू करें ताकि ये ubtan धीरे धीरे करके झड़ना शुरू हो जाएगा। आप अच्छे से अपने हाथों को अपने face पर रगड़ते जाइएगा ताकि ubtan धीरे धीरे करके झड़े। तो देखिए दोस्तों, मेरा जो face का ubtan है वो झड़ना शुरू हो गया है। जैसे ही ये पूरा झड़ जाएगा उसके बाद में face को धो लें। बस आपको इतना सा करना है। सप्ताह में एक बार आपको face ubtan ज़रूर लगाना है। इससे आपके facial हेयर भी हटने लगेंगे और पिंपल्स या दाग धब्बे होंगे तो वो भी ठीक होने लगेंगे और स्किन काफ़ी ग्लोइंग हो जाएगी। तो दोस्तों ये था मेरा छोटा सा वीडियो। पसंद आए तो लाइक शेयर कर दीजिएगा। Thank you video को देखने के लिए।